नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubah.org असलामलेकुम नई सुभा इंडिपेंडेंट लिविंग प्रोग्राम की ब्यूटी टिप्स के साथ मैं हूँ ना दिया ड्राइब वैदर, डिहाइडरेशन और कॉस्माटिक्स के रेगुलर यूज़ की वज़ा से ना सिर्फ लिप्स ट्राइ हो जाते हैं बलके इसके साथ साथ लिप्स का कलर भी डाक होना शुरू हो जाता है अगर हर तरह की लिप बाम इस्तमाल करने के बाद भी आप ये तमाम प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं तो आज की सिंपल सी ब्यूटी टिप आपकी इन तमाम प्रॉब्लम्स को फिक्स कर सकती है हनी यानि शहत ले और टूथ ब्रश की मदद से लिप्स पर स्क्रब की तरह अपलाए करें तकरीबन साथ से आठ मिनट तक लिप्स की स्क्रबिंग सॉफ्ट हाथों से करें और इसके बार टिश्यू वाइप या पानी से लिप्स को साफ कर ले और कोई भी अच्छा सा लिप बाम या मॉश्चराइजर लिप्स पर अपलाए कर ले हनी के साथ लिप्स की स्क्रबिंग आप तकरीबन एक हफ़ते तक देली करें पहले दिन साथ से आठ मिनट तक और उसके बाद रोजाना एक से दो मिनट तक शेहद को स्क्रब की तरह लिप्स पर अपलाए करें फर्स्ट एप्लिकेशन में ही आप अपने लिप्स के टेक्स्चर और कलर में वाज़े डिफरेंस देखेंगे और इस टिप को रेगुलर वन वीक इस्तमाल करने के बाद आपके लिप्स ना सिर्फ सॉफ्ट और प्लंप हो जाएंगे बलके इसके साथ साथ आप लिप्स का नैश्रल पिंक कलर भी अचीव कर सकेंगे मेक शोर लिप बाम के इंग्रीडियंट्स में पैट्रोलियम जेली शामिल ना हो क्योंकि सन लाइट में पैट्रोलियम जेली का इस्तमाल लिप्स के करर को डाग कर देता है ये तो थी आज की ब्यूटी टिप तिल नेक्स टाइम, अल्ला निके बान इस्तमाइगी जीए